हेलो दोस्तों मेरा नाम मनिशुमर गुत्ता है और आप देख रहे हैं गुत्ता जी टेक्निकल आपको आज मैं अनद्बॉक्सिंग गरने वाला हूँ J6 Plus J6 Plus J6 Plus जो siyum本当 ने नया फोन लॉंज किया J6 Plus इसका आज अनदोक्शिंग करने वाला हूं दोस्तों चलिए अब इसे स्टार्ट करते हैं और ओपें करते हैं और खोल के आपको दिखाते हैं किसके अंदर क्या-क्या है और फोन कैसा है चलिए दोस्तों तो अब इसको अन्बॉक्सिंग करते हैं और आपको बताते कि इस फोन में क्या-क्या है और इस बॉक्स में क्या-क्या है जेशिक्स प्लस जो सैमसंग ने लॉंच किया है जेशिक्स के बाद जेशिक्स प्लस और इसको उपेन करके आपको हम दिखाते हैं दो लेकिंग जो है दोस्तों बहुत ही चारू तरफ से सेमसंग ने प्रोटेक्टिव के मामले सेमसंग बहुत ही आ गया है तो अच्छा है मेड इन इंडिया लिखा है बॉक्स के उपर अच्छी बात है मेड इन इंडिया के लिए ही बने और ये ब्लेक कलर है दोस्तों ब्लेक कलर और हमारे पास blue black है और यह अपना start guide, quick guide तो इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं कि box के अंदर और क्या क्या चीजे हैं और यह है charger, cable, USB cable जिसको side बर रखते हैं और यह adapter है दोस्तों जिसका rating आपको बता देते हैं 5V 1A जो fast charging तो support नहीं करेगा दोस्तों फिल भी ठीक ही है मगर Samsung थोड़ा सा बस charging पर अपने ध्यान देगा तो बहुत ही आगे जाएगा क्योंकि market में भी ठककर दे रहा है और यह headphone है जो अभी तक Samsung ने वही बनाया है जो पुराने फोनों में रहते थे कुछ नया लाना चलिए इनको और चलिए ठीक है फोन तो बहुत ही अच्छा है जो पीछे के तरफ glass के जैसे बनाया हुआ इसको भी open करके दोस्तों आपको दिखाते हैं तो चलिए दोस्तों यह हुआ अब open open होने के बाद यह black color में कितना signing दिखा है पीछे के तरफ मेरा चेहरा भी दोस्तों दिख जा रहा है कि हां बहुत ही खुबसूरत पीज बनाया ह है बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों साइड में आपको फिंगर्पीन भी दे दे रहा है वो सब यह charging 3.5 mm का यह आपका headphone jack यह fingerprint बहुत ही अच्छा है इदर साइड में वाइलूंग रॉकर आपको दे दिया गया है बहुत ही अच्छा phone लग रहा है दोस्तों बहुत ही अच्छा phone लग रहा है model अभी J6 का model बहुत ही खुब्सूरत लग रहा है phone अपने आप में model बनाया J6 Plus चलिए ठीक है दोस्तों अभी से on करते हैं और आपको इसके features के बारे में बताते हैं कि दोस्तों इसके अंदर आपको क्या-क्या features मिले वाले हैं और बहुत ही अच्छा देखने में लग रहा है चलिए दोस्तों तो यह जब तक on हो रहा है तब तक इसके बारे में camera आपको camera बता दे रहें दोस्तों camera आपको मिलेगा 13 megapixel प्लस 5 megapixel camera मिलेगा दोस्तों इसमें और front के camera है जो 8 megapixel प्लस LED के साथ और यह आपका fingerprint है दोस्तों यह fingerprint है जो आपको मैं ब देहां दे कि fast charging करें दोस्तों fast charging के लिए ही support है और यह आपका camera dual camera है 13-5 megapixel LED के साथ और phone बहुत ही अच्छा है बहुत ही अच्छा है और यह start हो रहा है विस start करके आपको इस phone के बारे में भी बता देते हैं start होने दिजी जड़ा start यह हो गया है दोस्तों अब यह सब skip करते ह है agree करते हैं सब condition मान लेते हैं Samsung की और agree करके इसको phone को चालू करते हैं तो just a second लिख रहा है और यह सब date weight यह सब हम लोग बाद में set कर लेंगे पहले इसको on करते हैं बहुत जल्दी मुझे भी है कि इतनी खुबसूरत piece मेरे हातों में है और आपको इसके बारे में बता रहा से अब इसे on कर लेता हूं दोस्तों तो इसके अंदर आपको मिलने वाला है 3300 mh की पैटरी और आपको मिलने वाला है चार जीवी रहें 64 GB इंटर्नल में मेरी के साथ और बहुत ही अच्छा है ठीक है इसका प्राइज जो है जो इंडिया में प्राइज है 15,990 रुपे है द ऌक छुट उपन हो गया फोन कितना बबंशुर्ट लग रहा है दोस्तों बहुत ही अच्छां लग जो इसका डिस्प्ले है बहुत ऩह अच्छा इचीदी प्लस डिस्प्ले है दोस्तों हrouग हिए पे हम्रा कि बात करें तो इसकी में मैं अभी कुछ LED आपको मिलेगी दोस्तों यह 6-inch का HD plus display है Android 8.1 Oreo operating system है इसके अंदर और आपको 1.4 GHz भी काम करेगी Qualcomm Snapdragon 425 425 Snapdragon 425 है इसके अंदर और 4GB RAM 64GB है इंटरनल और इसके अंदर आप डाल सकते हैं 512GB तक और आपका जो इसके अंदर SIM का दोस्तों तो फोन तो बहुत ही अच्छा है दोस्तों इसके अंदर दो नैनो SIM लगेगी और एक memory card भी आप लगा सकते हैं दोस्तों अगर यह वीडियो हमारा आपको पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्स दोस्तों भाजर यह चुब वादव।